नमस्कार, मैं हूं Shivendra Srivastava और आप देख रहे हैं Shreshth Bharat. उत्तर प्रदेश की सियासत से आज की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल Samajwadi Party ने अपनी तीसरी उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है, लेकिन खबर ये नहीं है, खबर ये है कि इस लिस्ट में एक नाम ऐसा है जिसको लेकर के लोग हैरान हो सकते हैं। क्या रणनीति है सपा की, ये भी सोच सकते हैं। लेकिन पहले हम आपको बताते हैं कि इस लिस्ट में आखिर है क्या। Samajwadi Party की तीसरी लिस्ट सामने आ गई है। एसपी के पांच कैंडिडेट और तय कर दिए गए हैं। shivpal yadav इसमें जो नाम आया है ये सबसे बड़ा नाम है, क्योंकि किसी को ये उम्मीद नहीं थी कि अखिलेश यादव shivpal yadav को टिकट देंगे। लेकिन इसके पीछे भी बड़ी रणनीति है, उसको बाद में बताएंगे। shivpal yadav और अखिलेश यादव के बीच में जिस तरह की तनातनी चल रही थी, सालों तक ये तनातनी बनी रही और ये माना जाता था कि ये दोनों लोग कभी साथ नहीं आ सकते। लेकिन दो हज़ार अठारह में जब उन्होंने अपनी अलग पार्टी बनाई, उसके बाद धीरे-धीरे ये बात और पुख्ता हो गई थी। दो हज़ार बाईस में लेकिन ये तलखी दूर होना शुरू हुई और उस चुनाव से पहले, ठीक चुनाव से पहले अखिलेश यादव shivpal yadav के घर पहुंच गए। तब से माना जा रहा था कि अब shivpal yadav का कद बढ़ेगा, बड़ा पद दिया गया, बड़ी जिम्मेदारी दी गई। लेकिन अब सबसे बड़ी जिम्मेदारी एक ऐसी सीट से shivpal yadav को जिताने की है जिस सीट पर उनके लिए चुनौती बड़ी है। चुनौती से भी ज्यादा संदेश बड़ा है। स्वामी प्रसाद मौर्य, उनकी बेटी संघमित्रा मौर्य बदायूं सीट से अभी तक सांसद हैं। यहां पर पहले दो बार सांसद रह चुके हैं धर्मेंद्र यादव, जो कि अखिलेश यादव के चचेरे भाई हैं और परिवार के सदस्य होने के नाते उनके ऊपर पूरी तरह से ट्रस्ट भी अखिलेश यादव करते हैं। लेकिन आखिरकार उनका टिकट काट करके shivpal yadav को टिकट क्यों दिया गया, यह बड़ा सवाल है। shivpal yadav को लेकर के तरह तरह के कयास लग रहे थे। हालांकि कहा यह भी जा रहा था कि shivpal yadav अपने बेटे अंकुर यादव के लिए चाहते हैं कि वो राजनीति की भूमि तलाश लें और इसके लिए लगातार कोशिश कर रहे थे। लेकिन बातें इतनी बिगड़ चुकी थी कि shivpal yadav के बेटे की बात तो दूर, लेकिन shivpal yadav को ही मौका मिलना मुश्किल लग रहा था। लेकिन हाल के कुछ साल के भीतर ही shivpal yadav का जिस तरह से कद बढ़ा है Samajwadi Party में, उसने एक बात तय कर दी है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में shivpal yadav बड़ी भूमिका निभाने वाले हैं। बदायूं सीट की अगर बात करें तो वहां पर संघमित्र मौर्य, जो कि स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी हैं और बीजेपी से सांसद हैं, उनके लिए बड़ी चुनौती हो सकती है, क्योंकि अभी तक बीजेपी ने भले ही उनका टिकट फाइनल नहीं किया है, लेकिन shivpal yadav के वहां आने के बाद ये चुनौती और बढ़ गई है। एक तरीके से ये रणनीति का हिस्सा है, एक संदेश है shivpal yadav के जरिए अखिलेश यादव ने जो संघमित्र मौर्य और स्वामी प्रसाद मौर्य को देने की कोशिश की है कि इस चुनौती से लड़कर दिखाओ। अब बात अखिलेश यादव के चचेरे भाई धर्मेंद्र यादव की कि आखिरकार उनका टिकट काटा क्यों गया। बड़ी बात यह है कि पिछली बार के चुनाव में जब धर्मेंद्र यादव संघमित्र मौर्य से हार गए थे तो ये चिंता का विषय था कि क्या इतने कद्दावर नेता का चचेरा भाई इस तरह से हार सकता है। इसीलिए इस पर मंथन हुआ और तय ये किया गया कि इस बार उनकी सीट बदली जाए। कयास ये लगाए जा रहे हैं कि आजमगढ़ और कन्नौज, जहां एक जगह से अखिलेश यादव का लड़ना तय है, उन्हीं में से एक बची हुई सीट पर शायद धर्मेंद्र यादव को टिकट दिया जाएगा। लेकिन ये अभी अंदाजा है, इस बात की उम्मीद जताई जा रही है। अभी तक जो फाइनल हुआ है वो ये कि shivpal yadav बदायूं से चुनाव लड़ेंगे और लोकसभा में बड़ी बड़ी जिम्मेदारी उनको दी जा सकती है लोकसभा चुनाव के दौरान। हालांकि अभी बदायूं सीट से जो धर्मेंद्र यादव यहां पर पहले लड़ते थे उनको भी जिम्मेदारी बड़ी दी गई है और दो आजमगढ़ और कन्नौज का प्रभारी भी बनाया गया है चुनाव का। लेकिन इन एक सीट पर उनका लड़ना भी तय माना जा रहा है और इस बात की उम्मीद की जा रही है कि अगली लिस्ट जब आएगी तो ये धर्मेंद्र यादव का नाम भी अनाउंस हो सकता है। लेकिन अभी जो सबसे बड़ी खबर है वो ये कि shivpal yadav को अखिलेश यादव ने बदायूं सीट दी है और वहां से जीतने की जिम्मेदारी भी दी है। इससे दो बातें तय होंगी कि क्या संघमित्र मौर्य को चुनौती देने में shivpal yadav कामयाब होते हैं, और दूसरा ये कि जो खेमे के भीतर ही उनके विरोधी हैं, यानी samajwadi party परिवार और पार्टी के भीतर जो उनके विरोधी हैं, उनको भी एक सख्त संदेश जाएगा कि जिसके साथ अखिलेश यादव खड़े हैं वो मजबूत होगा और ये अगर सीट जीतते हैं तो आगे की राह उनके लिए आसान भी होगी और उनके बेटे के लिए शायद रास्ता खुलेगा। लेकिन ये सब कयासों का दौर है और लोकसभा चुनाव सर पर है, इसलिए हर चुनावी पार्टी ये चाहती है कि एक एक कदम फूंक कर रखे और एक एक कैंडिडेट का नाम ऐसे तय करे जिससे अगले को बड़ी चुनौती मिले। और इस वक्त फिलहाल संघमित्र मौर्य, जो कि स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी हैं और बीजेपी से सांसद हैं, उनके लिए बड़ी चुनौती सामने आ गई है।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.